हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। I hope बहुत ही अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई में व्यस्त भी बहुत होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E learning with Priyal पर। डिस्कस करते हैं आज का सेशन। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं most important topic, in fact कहें मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक है हमारे एग्जाम के व्यू से। जैसे कि हमारे टीजीटी पीजीटी के एग्जाम्स होने वाले हैं बहुत जल्दी, यूपी में भी, केवीएस में भी, एनवीएस में भी। तो ये जो cockroach का टॉपिक है ना, एनिमल किंगडम का मोस्ट इंपॉर्टेंट जेनेरा हम इसे कह सकते हैं। इसका साइंटिफिक नेम होता है periplaneta americana को इसके नाम से हम जानते हैं। cockroach बेसिकली यही एक टॉपिक था एनिमल किंगडम का जो कि मैंने अभी तक डिस्कस नहीं किया है टीजीटी पीजीटी के सिलेबस के व्यू से। बाकी जितने भी जेनेरा हैं वो सभी मैं डिस्कस करा चुकी हूँ आपको। पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ जाकर आप सभी सेशन ले सकते हैं। यदि इनकेस आपको टॉपिक्स नहीं मिलते हैं वहाँ भी फिर भी आप फॉर एग्जाम्पल हम अर्थवॉर्म की बात करें तो अर्थवॉर्म बाई priyalbhati डाल के देख लेना, हिरुडिनेरिया बाई priyalbhati डाल के देख लेना, तो सभी जेनेरा आपको डिटेल में मिल जाएंगे वहाँ पे। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन की बात करते हैं, because cockroach को इतने अच्छे से हमको कवर करते चलना है कि हर एक पॉइंट हमारा क्लियर हो जाना चाहिए। जो भी क्वेश्चन आए cockroach के रिगार्डिंग वो हमारे सेशन से बाहर नहीं जाना चाहिए। कुछ इस तरीके से हमको हर एक पॉइंट को कवर करते चलना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिस्टमेटिक पोजीशन देखते हैं तो फाइलम arthropoda के अंदर cockroach को रखा गया है। कौन से फाइलम के अंदर आते हैं ये? arthropoda के अंदर आते हैं। सब फाइलम की हम बात करें, सब फाइलम भी कई बार पूछा गया है इसका, तो इसलिए सबसे पहले हमको सिस्टमेटिक पोजीशन बहुत अच्छे से पढ़ना होता है ताकि कोई भी क्वेश्चन आए तो इनसे बाहर नहीं जाना चाहिए। सब फाइलम मैंडिबुलाटा के अंदर cockroach को रखा गया है। अब हम बात करते हैं भाई देखो arthropoda की कई सारे क्लासेस हैं, अब cockroach किस में आता है ये भी हमको देखना है। तो क्लास insecta के अंदर cockroach को रखा गया है। सब क्लास की अगर हम बात करें, सब क्लास होती है इनकी टेरिगोटा, ऑर्डर होता है डिक्टियोप्टेरा, और जिनस जिसको कि हम इटैलिक फैशन में लिखते हैं, जिसको कि हम क्या कहते हैं, पेरीप्लेनेटा। ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनफैक्ट हर एक कॉन्सेप्ट हम बहुत अच्छे से क्लियर करते चलेंगे। बात करते हैं इनकी जो cockroach है, इनकी तीन स्पीसीज देखी गई हैं। Three species of cockroaches are commonly found in India. हमारे जो इंडिया है, हमारे देश में मोस्टली जो periplaneta है इसकी तीन स्पीसीज देखी जाती हैं। वो कौन कौन सी बात कर लेते हैं। periplaneta americana एक स्पीसीज है इनकी, सेकेंड है Blatta orientalis and third species है ब्लेटेला जर्मेनिक जर्मेनिका। तो तीनों ही स्पीसीज को हमको ध्यान रखना है कि हमारे इंडिया में ये तीनों स्पीसीज देखने को मिलती हैं। लेकिन अब बात करते हैं जो periplaneta americana है ना, ये सबसे ज़्यादा सबसे मतलब लार्जेस्ट स्पीसीज है, बहुत ही कॉमन स्पीसीज है periplaneta americana है। इसको कॉमनली हम क्या कहते हैं, देखो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी गया है, इनफैक्ट हमारे अपकमिंग एग्जाम्स जो भी हैं उन्हें पूछा भी जा सकता है कि इसको कॉमनली हम किस नाम से जानते हैं। अमेरिकन cockroach के नाम से भी इनको जाना जाता है, बॉम्बे कैनरी के नाम से भी इनको जानते हैं, इनफैक्ट शिप cockroach के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो तीनों ही नाम ये पेरीप्लेनेटा के होते हैं। तो हमको हर एक पॉइंट को बहुत अच्छे से क्लियर करते चलना है। सेशन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। प्रॉपर नोट्स आपको Telegram चैनल पर मिल जाएंगे, वहाँ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी Telegram चैनल का, वहाँ जाकर सभी सेशन ले सकते हैं। इनफैक्ट पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दी जाती है।
सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत किया करो यार, आप लोगों को इतना बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करा दी है तो थोड़ा सा सब्सक्राइब कर दिया करें आप, कोई चार्जेस नहीं लगते हैं इस चीज़ के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं cockroach के हैबिटेट्स एंड हैबिट्स की, यानी कि कैसा वास स्थान होता है इनका, किस जगह पर ये रहते हैं, सभी बारे में बात करते हैं। तो कॉकरोचेस are world wide, पूरे वर्ल्ड में देखने को मिलते हैं। और ऐसी जगह पर जैसे कि ह्यूमन ड्वेलिंग, जैसे कि जहाँ डार्कनेस बहुत होती है, जहाँ थोड़ी गर्माहट होती है और डैम्पनेस थोड़ी नमी होती है ना, और जहाँ ऑर्गेनिक डेब्रिस होता है, यानी कि ऑर्गेनिक डेब्रिस मतलब ऑर्गेनिक वेस्ट जो भी है वो प्लांट से हो, एनिमल से हो, जहाँ ये सब बहुत बहुतायत में मिलता है वहाँ कॉकरोचेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। One can easily find these hide and, मतलब इनको हम बहुत आसानी से देख सकते हैं हमारे किचन्स में, स्टोर हाउसेज जो होते हैं वहाँ पर हम इनको देख सकते हैं, रेस्टोरेंट गोडाउन्स जो होते हैं, जो रेस्टोरेंट्स के गोडाउन्स वगैरह होते हैं ना, जहाँ बहुत सारा ऑर्गन वेस्ट पड़ा रहता है, वहाँ ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। रेलवे कंपार्टमेंट में, शिप्स में, यहाँ ये सब बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। बताया ना अभी मैंने कि डार्कनेस, वार्म, डैम्पनेस जहाँ होती है वहाँ देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें कॉकरोचेस कैसे होते हैं, नॉक्टर्नल, यानी कि रात में ही आपको देखते हैं, दिन में आपने बहुत ही कम देखे होंगे कॉकरोचेस, ठीक है, रात में निकलते हैं ये। ओमनिवोरस यानी कि हर तरह के फीडिंग, मतलब हर तरह के फूड पर ये फीड कर देते हैं, तो इसलिए उनको क्या कहते हैं, ओमनिवोरस के नाम से हम जानते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करें छुटकारे की बात कर लेते हैं। We can also get rid of these by spraying, या स्प्रेइंग नहीं, स्प्रेइंग है ये, सही कर लेना, इसको करेक्शन कर लेना। डी डी टी के छिड़काव से, गेमेक्सिन और बहुत सारे इंसेक्ट पेस्टिसाइड ऐसे होते हैं जिनको छिड़कने के बाद हम इसे छुटकारा पा सकते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इनके एक्सटर्नल फीचर्स की, यानी कि बाहर से देखने पर हम कैसे पता करेंगे कि भाई ये cockroach है, ठीक है। हालांकि आप सभी जानते होंगे, बहुत बेसिक बात है, लेकिन फिर भी हमको पढ़ना तो है ही ना। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं इनकी शेप के बारे में बात कर लेते हैं, साइज़ के बारे में बात कर लेते हैं, कलर के बारे में बात कर लेते हैं। cockroach बेसिकली काफ़ी लंबे साइज़ का इंसेक्ट है, ठीक है। इनकी अप्रॉक्सीमेट लेंथ की अगर हम बात करें तो तीन से साढ़े चार सेंटीमीटर तक की लेंथ इनकी देखी जाती है, three to four point five centimetre होते हैं लेंथ में। ब्रिथ की अगर बात करें तो ब्रिथ होता है इनका one point five to two centimetre तक की ब्रिथ इनकी देखी जाती है। इनकी जो बॉडी देखने में बहुत अच्छे से पता चलता है, काफ़ी सेगमेंटेड होती है, और इनके बॉडी कैसे कवर्ड रहती है, ब्राउन कलर के विंग्स होते हैं इनके पास, आप सभी जानते होंगे। यदि विंग्स को हम हटा देना इनके, यदि इनके विंग्स हट जाते हैं तो इनके सेगमेंटेड बॉडी बहुत अच्छे से हमको क्लियरली दिखाई देती है। इनकी जो एक्सोस्केलेटन है, इनके बाहर का कवर काफ़ी शाइनिंग सा होता है, जो ब्राउन कलर से ढका हुआ होता है, ब्राउन विंग से बेसिकली। नेक्स्ट अगर बात करते हैं, these are there are separate male and female individuals, मतलब आप मेल और फीमेल्स को बहुत अच्छे से पहचान कर सकते हैं क्योंकि कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इनके पास, तो इसलिए जो मेल और फीमेल है बहुत अच्छे से पहचाने जा सकते हैं इनके। मेल्स के बारे में एक बात कही जाती है कि जो मेल्स होते हैं, कही नहीं जाती है, प्रूव है, जो मेल्स होते हैं ना, इनके male cockroach in comparison to female cockroach काफ़ी छोटे होते हैं और काफ़ी चपटे होते हैं। तो ये बात याद रखनी है कि जो मेल cockroach हैं फीमेल cockroach से थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट बात अगर हम करें इनके बॉडी रीजन्स की, इनकी बॉडी में तीन रीजन्स मेनली पाए जाते हैं, जैसे कि हेड है सबसे टॉप रीजन, then mid में होता है थोराक्स और सबसे नीचे होता है एब्डोमन। तो बॉडी तीन रीजन्स में डिवाइड होती है, कौन कौन से? Head, thorax and abdomen. Becomes visible, इनके हर एक बॉडी का रीजन बहुत अच्छे से विजिबल हो जाता है। मैंने अभी बताया था आपको, यदि हम इनके विंग्स को रिमूव कर देते हैं तो बॉडी के हर एक रीजन को हम बहुत अच्छे से देख सकते हैं। अब एक नेक्स्ट बात करते हैं भाई, देखो सबसे टॉप पे होता है हेड, मिड में थोराक्स और नीचे एब्डोमन है। एक पोर्शन आता है जिसको कि हम कहते हैं नेक कहें या फिर सर्वाइकम कहें, सेम ही बात होती है, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है। इनके वर्ड्स थोड़े अलग हैं लेकिन बात वही है। नेक कहें या सर्वाइकम कहें, सेम बात होती है। जो नेक का पोर्शन होता है ना, सर्वाइकम सेम ही बात है। ये हेड को थोराक्स से जोड़ने का काम करता है। हेड से नीचे क्या है? नेक होती है। नेक है सर्वाइकम कहें तो सर्वाइकम बेसिकली हेड और थोराक्स को जोड़ने का काम करता है। नेक्स्ट अगर हम हेड के बारे में थोड़ी डिटेल में बात कर लेते हैं, because question बहुत सारे पूछे जाते हैं इसके बॉडी रीजन से। हेड का जो पोर्शन है, अब हेड के बारे में बात करते हैं, हेड कैसा होता है? ओवॉइड होता है। मैं आपको स्ट्रक्चर एक बार दिखा देती हूँ। हेड कैसा है शेप में, ये हेड है। हेड कैसा है? अंडाकार है शेप में, आप देख सकते हैं ये हेड है। कैसा है शेप में? ओवॉइड होता है शेप में, और काफ़ी चपटा होता है और आप देख सकते हैं बेंट है नीचे की तरफ, बिल्कुल डाउनवर्ड्स बेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ, अब हम बात कर लेते हैं इनका जो हेड का पोर्शन है थोड़ा सा मूवेबल होता है। मूवेबल क्यों है? Because उनकी नेक होती है वो काफ़ी मोबाइल यानी कि मूवमेंट करने वाली होती है, तो नेक की वजह से इनका हेड भी थोड़ा मूवेबल होता है, जिसको कि आप मतलब घुमा सकते हैं चारों तरफ को। अब जो हेड है उसके लेटरल साइड पर, हेड के दोनों लेटरल साइड पर क्या प्रेजेंट होते हैं? थोड़े बड़े बड़े से ब्लैकिश से कंपाउंड आई प्रेजेंट होते हैं। मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर दिखाती हूँ, ये देखें आप, ये यहाँ हेड है और हेड के ये लेटरल साइड है, यहाँ प्रेजेंट क्या है? ये इनकी आई प्रेजेंट है, जिसको कि हम क्या कहते हैं, इनको हम जानते हैं कंपाउंड आई के नाम से, ठीक है। तो ये होती है इनकी कंपाउंड आई, ये हेड वाले रीजन पर हर एक लेटरल साइड प्रेजेंट है कंपाउंड आई, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें, एक बहुत ही छोटा सा लाइट कलर्ड एरिया होता है, इसको हम कहते हैं फेनेस्ट्रा। फेनेस्ट्रा कहें, ऑसिलर स्पॉट कहें, सेम ही बात होती है। डोर्सल सरफेस जो होता है ना हेड का, आँख के पास, ये वहाँ प्रेजेंट होते हैं। फेनेस्ट्रा बेसिकली होते क्या हैं? फेनेस्ट्रा या तो बहुत ही अनडेवलप्ड सिंपल आई हो सकते हैं, मतलब कि थोड़े कम डेवलप्ड सिंपल आई हो सकते हैं, या फिर फंक्शनल ओसेली, यदि ये काम कर रहे होते हैं तो उनको हम ओसेली कहते हैं। तो ओसेली आए, फेनेस्ट्रा आए, वर्ड से कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है, बस सेशन आराम से ले रहे हैं, समझ आ जाएगी हर एक चीज़ें। फेनेस्ट्रा बेसिकली या तो कम डेवलप्ड सिंपल आईज हम इनको कह सकते हैं, या फिर जो फंक्शनल है तो हम उनको ओसेली के नाम से भी जान सकते हैं। और इनके हर फ्री एंड पर, मतलब ऑब्वियसली बात है, माउथ प्रेजेंट हो गए, फ्री एंड पर प्रेजेंट होता है ये, ठीक है। हम हेड डिस्कस कर चुके हैं, अब नेक्स्ट मिड रीजन आ जाता है इनका, that is called thorax. तो हम अब थोराक्स के बारे में बात कर लेते हैं। जो थोराक्स होता है ना, जो मिड पोर्शन होता है cockroach का, काफ़ी छोटा सा रीजन है, काफ़ी चौड़ा होता है, और बॉडी का सबसे हार्ड पार्ट भी थोराक्स ही होता है। तो ये बात भी हमको याद रखनी है। हार्डर पार्ट कौन सा होता है हेड थोराक्स एब्डोमन में? तो सबसे हार्ड पार्ट होता है that is called थोराक्स। और सबसे छोटा भी यही होता है। और ये कहाँ प्रेजेंट होता है? Body located behind the neck. Neck के जस्ट नीचे क्या प्रेजेंट है? थोराक्स। थोराक्स के जस्ट नीचे क्या प्रेजेंट है? एब्डोमन। सिंपल बात है। अब हम बात करते हैं अप्रोक्सीमेटली इसका मतलब टोटल लेंथ देखते हैं। देखो फॉर एग्जांपल बॉडी का रीजन मतलब पांच पार्ट्स में डिवाइडेड है, तो पांच में तो दो का पार्ट होता है वो कंटेन कौन करता है? ये थोराक्स ही कंटेन, मतलब टू बाई फाइव इनका रीजन होता है पूरी बॉडी लेंथ के हिसाब से। जो सेकेंड मतलब पांच में दो हिस्सा किसका होता है? थोराक्स का होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट बात आती है एब्डोमन के बारे में। तो एब्डोमन बेसिकली सबसे लार्जेस्ट पार्ट होता है, सबसे ब्रॉडेस्ट पार्ट होता है और सबसे सॉफ्ट पार्ट होता है, ठीक है। एब्डोमन के बारे में ये बात भी हम डिस्कस कर ली, एक बार और देख लेते हैं एब्डोमन के बारे में कुछ चीज़ें। हाँ, तो एब्डोमन बेसिकली क्या है? ये एब्डोमन होता है, काफ़ी फ्लैटन्ड है और सॉफ्ट पार्ट होता है, जो कि कहाँ प्रेजेंट है? थोराक्स के जस्ट नीचे प्रेजेंट होता है। एब्डोमन के बारे में एक बार और बात मैं आपको बता दूं, it bear the anus at its hind end. ये बात बहुत बार पूछी गई कि एनस कहाँ प्रेजेंट है, तो एब्डोमन जो लास्ट पार्ट होता है उसी के जस्ट हाइंड एंड पर थोराक्स सॉरी एनस प्रेजेंट होता है। एक बार अब हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो ये होता है डोर्सल व्यू है किसका? cockroach का, ठीक है। यहाँ ये प्रेजेंट है हेड, मैंने आपको बता दिया है। हेड के जस्ट पास एक पेयर में क्या प्रेजेंट होते हैं? एक पेयर एंटीनी, जिसको हम फिलीफॉर्म एंटीनी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये होता है प्रोनोटम। भाई जो थोराक्स है वो भी तीन पार्ट में डिवाइड है, प्रोथोराक्स, मीजोथोराक्स एंड मेटाथोराक्स। तो आप ये देख सकते हैं ये प्रोथोराक्स वाला रीजन है, that is mesothorax, और ये होता है मेटाथोराक्स, ठीक है। नेक्स्ट ये मेटाथोरासिक मतलब हर एक सेगमेंट पर लेग्स भी प्रेजेंट हैं, तो उनको हम mesothoracic leg, metathoracic leg, prothoracic leg इनके नाम से जानते हैं। प्रोथोराक्स वाले रीजन पर जो लेग प्रेजेंट है उनको हम कहेंगे प्रोथोरासिक लेग। मेटाथोरासिक लेग पर जो प्रेजेंट है, जो सेगमेंट पर जो लेग प्रेजेंट उनको हम कहेंगे मेटाथोरासिक लेग, और जो मीजोथोरासिक लेग प्रेजेंट है मीजोथोराक्स सेगमेंट पर उनको हम कहेंगे मीजोथोरासिक लेग, ठीक है। ये इनके हाइंड लिम्ब होते हैं, टेगमाइना है। ये एब्डोमन रीजन है, मैंने आपको बताया था यदि हम विंग्स को अलग कर दें तो हर एक सेगमेंटेड पार्ट बहुत अच्छे से दिखता है। और ये एनल सर्कस है। अब मैं आपको बता दूं कि जो एनल सर्कस और एनल स्टाइल है ये दोनों ही प्रेजेंट होते हैं मेल्स में, जबकि फीमेल्स में सिर्फ एनल सर्का ही प्रेजेंट रहते हैं, एनल स्टाइल वहाँ एब्सेंट रहते हैं। तो एनल सर्कस इसमें प्रेजेंट है तो इनको क्या कहेंगे हम? ये फीमेल का व्यू है। दोनों प्रेजेंट होते हैं तो ये एनल स्टाइल होते हैं, मेल में दोनों ही प्रेजेंट होते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये इनका वेंट्रल व्यू है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। ये हेड है, ये इनके एंटीना दो पेयर में प्रेजेंट होते हैं, और ये मतलब थिग्मोरिसेप्टर टच के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। ये प्रोथोराक्स है, ये मीजोथोराक्स है और ये मेटाथोराक्स है, ठीक है। ये मिडल लेग होता है, मैंने आपको बता ही दिया था, विंग्स हैं, और ये एब्डोमन है, और ये हाइंड लेग है, और ये एनल सर्कस है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब हम बात करें सेगमेंटेशन की। बॉडी का सेगमेंटेशन एक बार देख लेते हैं। तो सेगमेंटेशन की अगर हम बात करें तो बॉडी जो होती है cockroach की वो कम से कम बीस सेगमेंट की बनी हुई होती है। तो सेगमेंट के बारे में बहुत अच्छे से नोट करते चलना। टोटल बॉडी जो होती है कितने सेगमेंट में बटी होती है इनकी? बीस सेगमेंट में। वो सेगमेंट कहाँ कहाँ होते हैं ये भी देख लेते हैं। भाई छः सेगमेंट होंगे हेड में, तीन सेगमेंट होते हैं थोराक्स में और ग्यारह सेगमेंट होते हैं एब्डोमन में, ठीक है। मैंने आपको बताया था सबसे बड़ा रीजन कौन सा है एब्डोमन का, जिसमें कि ग्यारह सेगमेंट होते हैं। सबसे छोटा रीजन कौन सा है थोराक्स, जिसमें कि तीन सेगमेंट और, और मिड मतलब नॉर्मल ना छोटा ना बड़ा रीजन होता है हेड का, जिसमें कि छह सेगमेंट होते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात नोट करने की ये है कि जैसे जैसे एम्ब्रियो डेवलपमेंट खत्म होती रहती है ना, इनकी जितने भी सेगमेंट होते हैं ना हेड के, all segment of the head, head के जितने भी सेगमेंट हैं वो आपस में फ्यूज़ कर जाते हैं और कोई भी निशान नहीं छोड़ते, कभी पता ही नहीं चलता कि यहाँ कोई सेगमेंटेशन था भी। तो इसलिए जो हेड के जितने भी सेगमेंट होते हैं फ्यूज़ कर जाते हैं हेड को बनाने में, मतलब सारे सेगमेंट एक साथ फ्यूज़ हो जाते हैं, तो वहाँ पर पता नहीं चलता है कि यहाँ सेगमेंटेशन था भी। तो इसलिए together leaving no indication of the segmentation, पता ही नहीं चलता कि यहाँ पे कोई सेगमेंटेशन कभी था भी, ठीक है। Segmentation is however quite clear in thorax, जबकि थोराक्स में और एब्डोमन में सेगमेंटेशन बहुत ही अच्छे से देखा जाता है। सबसे पहला थोरासिक सेगमेंट को हम क्या कहते हैं, मैंने बताया था आपको, पहला थोरासिक सेगमेंट को हम कहते हैं प्रोथोराक्स, सेकेंड सेगमेंट को क्या कहेंगे मीजोथोराक्स, थर्ड को कहेंगे मेटाथोराक्स। ये तो होते हैं थोराक्स की बातें, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, दस सेगमेंट होते हैं टोटल, दस सेगमेंट ही होते हैं cockroach के जो एडल्ट स्टेज में जाकर दिखते हैं, जिसमें कि पहले सात होते हैं जो कि फीमेल्स में दिखते हैं, पहले नौ दिखते हैं मेल्स में। एनएस कहाँ प्रेजेंट होता है? एनएस का जो कंडीशन है, पोजीशन क्या होती है, बेसिकली एब्डोमेन प्रेजेंट होता है, वो भी टेंथ सेगमेंट पर, दसवां मॉडिफाइड सेगमेंट पर एनएस प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं भाई, देखो cockroach का जो सेशन है बहुत लंबा है, तो कम से कम दो से तीन सेशन, मतलब दो सेशन में कंप्लीट कर देंगे हम इसको। तो आज का पार्ट वन होगा, सेकेंड पार्ट में cockroach का कंप्लीट सेशन फिनिश कर देंगे। तो इसलिए जल्दबाजी मत करना कि एक में भसड़ मचा दें, चीज़ों को थोड़ा तोड़ के पढ़ो ताकि अच्छे से क्लियर समझ में आए, ठीक है, ताकि हर एक कंसेप्ट बेहतर क्लियर हो और हम अपने एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट रिजल्ट लेकर आएँ, ठीक है। एक्सोस्केलेटल यानी कि जो उनका बाहर की कवरिंग है ना, जिससे स्केलेटल कवर होता है हर एक सेगमेंट का, उसमें चार काइटिनस प्लेट्स जिनको हम स्क्लेराइट्स के नाम से जानते हैं। तो स्क्लेराइट्स बेसिकली क्या है, एक्सोस्केलेटल है जिनकी प्लेट्स बनी हुई हैं, जो कि काइटिन की बनी हुई होती हैं। डॉर्सल स्क्लेराइट को कहेंगे हम टर्गम, टर्गम कहें टर्गाइट कहें, सेम ही बात होती है। और वेंट्रल स्क्लेराइट को कहेंगे स्टर्न में फिर स्क्लेराइट्स। तो दोनों ही टर्म में कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है, समझना ध्यान से, एक बार से समझ रहे हैं तो फिर से लेना, कोई जल्दबाजी नहीं है। डॉर्सल स्क्लेराइट क्या होते हैं, टर्गम या टर्गाइट कहते हैं। वेंट्रल व्यू से स्क्लेराइट को देखेंगे तो उनको क्या कहेंगे, स्टर्न या फिर स्क्लेराइट। देखो मैं कंसिस्टेंसी के साथ आपको कंटेंट प्रोवाइड कर रही हूँ, ये नहीं कि बाकी चैनल्स की तरह की जब एग्जाम डेट अनाउंस होगी तभी हम पढ़ाई शुरू करेंगे, ऐसा नहीं है। कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ते रहो, डेट कभी भी अनाउंस हो सकती है, बता के कुछ नहीं होने वाला है। तो इसलिए बेहतरी के साथ अपने जो है ना टॉपिक्स उनको कवर करते चलो। जल्दबाजी किस चीज़ की है भाई, हमारे कंसेप्ट बेहतर से क्लियर हो, बस मेन बात ये होती है, तभी तो हम अच्छा कर पाएंगे एग्जाम में, एकदम से तो कुछ नहीं होने वाला है।
नेक्स्ट बात करते हैं एंटीना। बेसिकली जो इनका एंटीना है ना वो कई सारे सेगमेंट्स का बना होता है, जिसको कि हम कहते हैं पोडोमियर्स। तो पोडोमियर्स बेसिकली क्या है, ये सेगमेंट है जिसके एंटीना जिनका बना होता है। पहले सेगमेंट क्या होता है, पहला सेगमेंट होता है स्कैप जो सबसे बड़ा होता है। सेकंड सेगमेंट होता है पेडिसिल, और जो बाकी बचे हैं वो जॉइंट बनाते हैं किसका, फ्लैजिलम का। एंटीना क्या होता है, एंटीना थिग्मोरिसेप्टर यानी कि टच के लिए बहुत सेंसिटिव होते हैं। ये जो एंटीना होते हैं टच के लिए बहुत सेंसिटिव होते हैं, इसलिए उनको नेचर में क्या कहा, नेचर में कैसे होते हैं, थिग्मोरिसेप्टर होते हैं। एक बार मैं आपको पूरा हेड का व्यू दिखाती हूँ कि इनका एक्चुअल में हेड कैसा हो, रीजन कैसा होता है। ये बेसिकली क्या है, ये है cockroach का हेड का व्यू। यहाँ पर आप ये आई देख रहे हैं, ये कौन सी कंपाउंड आई है, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देती है जब इसका हम प्रॉपर स्ट्रक्चर देख सकते हैं। लेटर्स प्रेजेंट होती हैं। ये रीज़न है एपिक्रेनियल प्लेट्स या फिर ऑसिपट इसको बोल सकते हैं। ये वर्टेक्स है, ये एंटीना है जो कि दो पेयर प्रेजेंट होते हैं, जो कि नेचर में कैसे होते हैं, थिग्मोरिसेप्टर होते हैं। ये पेडिसिल है जो कि मैंने आपको बताया था कि जो एंटीना होते हैं वे कई सेगमेंट से मिलकर बने होते हैं। ये ऑसलर स्पॉट है, ये फेनेस्ट्रा इसको भी बोल सकते हैं, ये स्काप है, ये एंटीना स्कॉट सॉकेट होते हैं इनके, ये फ्रॉन्स वाला रीज़न है। नेक्स्ट अगर बात करें, ये होती है बेसी एंटल स्क्लेराइट, और ये होते हैं क्लाइपियस है, ये लेब्रा मतलब कि ये क्या कहते हैं, ये मतलब माउथ पार्ट्स होते हैं, लेबियम वगैरह है, ये आपको पढ़ाऊंगी मैं आराम से। ये है बेसी मैंडिबुलर, ये मैंडिबल्स हैं इनके, ये मैक्सिलरी पल्प हैं, लेबियल पल्प होती है। तो सभी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे, बस एक बार आप व्यू देख लें। और ये होता है लेबियम। तो इतना ही आज के सेशन में डिस्कस करते हैं, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा, काफ़ी लेंथी सेशन हो जाता है। फिर सेकंड सेशन में बच्चों जितना भी एक्सक्रीटरी सिस्टम है, रिप्रोडक्शन कैसे होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम क्या है, माउथ पार्ट्स कौन कौन से हैं, वो सभी डिस्कस कर लेंगे। तो आज का सेशन यहीं तक खत्म करते हैं। सेशन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत किया करो। बाकी आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से, तब तक के लिए bye. Thank you so much for watching.